बेस्ट Android Apps of November 2022 के लिस्ट में जो पहले नमबर पे आप है इसका नाम है Flashlight by Whistle अब इस आप का काम इसके नाम से ही पता चलता है अब अगर आपको भी कभी emergency में Flashlight on करनी होती है और आपका फोन उस टाइम आपके पास नहीं होता या आपने कहीं रखा होता है तो उस केस में आप Simply एक Whistle बजा के ही अपने फोन की Flashlight on कर सकते हो जो कि देखा जाये तो एक काफी useful feature है अब अगर आप भी अपने schedule और events को लेके काफी active रहते हो और चाहते हो कि कोई भी आपका event या reminder आपसे miss ना हो तो इसके लिए आप इस list के दूसरे नमबर के app जिसका नाम है calendar notification इसको try कर स सकते हो इसमें आपको calendar और आपके सारे events आपके notification पैनल में ही देखने को मिल जाएगा अच्छा कभी कभी आपके साथ भी ऐसा होता होगा कि आपको कोई media file की requirement पढ़ती है और वो file आपके phone में होने के बावजूद भी आपको नहीं मिलती तो इसके लिए आप इस तीसरे नम और उनको जब चाहे अपने जरूरत की हिसाब से एक क्लिक में एक्सिस कर सकते हो अब किसी भी file को pin करने के लिए आपको उस file पे tap कि रहना है फिर आपको share वाले बटन पे tap करना है और यहां से रूपू पे tap कर देना है अब जैसे आप रूपू select करोगे तो यहां पे कुछ micro gesture अब इस app के थूरू आप अपने phone के किसी भी part को या किसी भी option को access कर सकते हो वो भी through gesture movement आपको इस app को open करेके इसके सारे permission को granted कर देना है and gesture में आपको 3 gesture मिलेंगे x y z तो आपको किसी भी gesture पे tap करके action वाले option से कोई सा भी action select करना है like आप जब उस gesture को perform करो तो क्या open हो and set कर आपको done कर देना है and उसके बाद आप उस gesture को जैसे ही perform करोगे तो वो option जो आपने set किया है वो open हो जाएगा बाकी आप direction, sensitivity ये सारी चीजी आप अपने हिसाब से set कर सकते हो इसके लावा plus पे tap करके आप volume बटन के थू open होने वाले action को भी set कर सकते हो पांचों नमबर के app पे जाने से पहले अगर आपको ये without intro वाली वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो को like जरूर कीजिएगा कितना बढ़िया होता न कि अगर आपके phone का wallpaper आपके battery के साब से automatic change होता like battery full होने पे अलग wallpaper, battery mid होने पे अलग wallpaper and low होने पे अलग wallpaper अब इसके लिए आपको ज़्यादा wait करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इस list में जो पांचों नमबर पे app है इसका नाम है dynamic wallpapers और ये ऐसे ही काम करता है इसमें आपको अलग-अलग patterns के wallpaper के set देखने को मिल जाएंगे तो आपको जैसा pattern पसंद है वो select कर लेना है और use dynamic wallpapers वाले option को enable कर देना है और इसके बाद आपका wallpaper आपके battery के हिसाब से खुद बखुद चेंज हो जाएगा अब जो इस list में 6th नमबर पे app है इसका नाम है lively wallpapers अब ये एक live wallpaper app है पर थोड़ा different type का क्योंकि इस app के तुरू आप किसी भी website को as a live wallpaper यूज कर सकते हो आपको बस उस URL को open करना है और नीची आपको status wallpaper का option मिल जाएगा तो जितना action आप उस website पे perform करोगे वो आपको as a live wallpaper देखने को मिल जाएगा बाकि इसमें आपको site में और भी काफी सारे option देखने को मिल जाते हैं मैंने आज तक काफी सारे ऐसे app बताए हैं जिनका यूज करके आप अपने phone के sensors वगेरा ये सारी चीजे चेक कर सकते थे पर हर app में कुछ न कुछ मुझे missing लगता था पर जो इस list में 7 नंबर पे app है जिसका नाम है Tasty ये मुझे complete app लगा क्योंकि इसके थूँ आप अपने phone क की सारी चीजों का टेस्ट कर सकते हो इसमें आप Live CPU यूजेस, Storage यूजेस, RAM यूजेस ये सारी चीजे देख सकते हो इसके लावा टेस्ट वाले option में आप sensors और hardware टेस्ट कर सकते हो इसके लावा tools में आपको कुछ important tools मिल जाते हैं like screen recorder, voice recorder बाकि इसके लावा आप app manager में आके य यूज कर रहा है और कितना storage capture कर रहा है और भी काफी सारी चीजे हैं अब जो इस लिस्ट में आठवे नमबर पर app है इसका नाम है note to self जो कि एक बहुत ही clean and minimal offline private note taking app है जो कि chat type के interface के साथ आता है ऐसा लगेगा कि आप किसी के साथ chat कर रहे हो इसमें आप कुछ भी note कर सकते हो इसके लावा इसमें आप location, video, audio जैसे आप किसी को send करते हो वैसे ही खुद के लिए add कर सकते हो बाकि आप अपने private notes को password या biometric lock के थूप protect कर सकते हो और आप अपने notes का offline backup भी ले सकते हो अगर आप अपने काफी सारे apps के shortcuts को एक जगा organize रखना चाहते हो ताकि आप उन्हें instant access कर पाओ तो इसके लिए आप इस नौवे नंबर के app जिसका नाम है pin shortcut इसको try कर सकते हो इस app को आपको अपने home screen पे add कर लेना है और इसको open करके आप कोई भी app and shortcut इस app में pin कर सकते हो shortcut create करने के लिए आपको इसका एक दूसरा app जिसका नाम है shortcut maker इसे download करना होगा और इसके YouTube के sorts वाले option में जाना चाहते हो तो आप YouTube sorts का एक shortcut इस app में pin कर सकते हो and जैसे आप इस app पे थोड़ी देर hold किये रहोगे तो आपको आपके सारे pin shortcut देखने को मिल जाएंगे जो इस list में final यानी 10 वे नमबर पे app है इसका नाम है flex scroll जिसके थुरू आप किसी भी social media app को use करते हुए अपने मन मुताबिक auto scroll enable कर सकते हो इसमें आपको एक floating visit मिल जाएगा जिसके थुरू आप बस एक button पे tap करके auto scroll enable कर सकते हो आप अपने हिसाब से scrolling speed set कर सकते हो इसके अला या एप उस case में ज्यादा useful होने वाला है जब आप scrolling करते करते थक गए हो या आप किसी काम को करते हुए अपने phone को use करना चाहते हैं